Hello everyone, welcome to Sumedh tutorial. तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने बायो को strong kaise kar सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा इजी है, मैं आपको 2 tips दूंगी एंड इन 2 tips को फॉलो करके आप अपने बायो को इतना ज़्यादा strong कर लोगे कि आपको फिर विश्वास ही नहीं होगा कि आपकी बायो कैसी थी और आप कैसे हो गई। तो जैसी भी आपकी बायो है अब क्या होगी, उससे ज़्यादा strong हो जाएगी अगर आप इस 2 tips को फॉलो करते हो तो। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ। इन इस एग्जाम्पल को आप बहुत अच्छी तरीके से समझना, क्योंकि आप इस एग्जाम्पल को अगर समझ जाते हो तो आगे मैं जो भी बताऊंगी आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, कोई इंसान है, वो आज सोचा कि मुझे अपनी बॉडी बनानी है एंड उसको बॉडी बनाने के लिए उसने सोचा कि मुझे क्या करना होगा, मुझे जिम ज्वाइन करनी होगी तो मैं इस टाइप की बॉडी बना सकता हूँ। तो उसे क्या करना होगा, तो उसने सोच लिया, तो उसने सोच लिया, उसने जिस दिन भी सोचा तो क्या उस दिन ही तो उसकी बॉडी उस टाइप की नहीं बन गई, उसे टाइम देना होगा तो ही उसकी बॉडी उस टाइप की बनेगी। तो उसे क्या करनी होगी, हार्ड वर्क करनी होगी एंड उसे जिम ज्वाइन करके जिम में प्रैक्टिस करनी होगी, एक्सरसाइज करनी होगी एंड ये एक्सरसाइज क्या करनी होगी, डेली बेसिस पे करनी होगी। अगर वो एक दिन करता है या फिर 2 दिन बाद करता है, फिर वो 4 दिन बाद करता है, तो उस टाइप से उसकी बॉडी नहीं बन पाएगी। पर वो डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करता है तो उसकी बॉडी क्या है, improve होती चली जाएगी एंड उसकी बॉडी वो जैसा चाहता है वो वैसी उसकी बॉडी बन जाएगी। तो उसी टाइप से आपको क्या करना है, अपने स्टडी में अपने अपने जो आपकी जो वो है सब्जेक्ट है उसे strong करने के लिए, अपने बायो को strong करने के लिए आपको जो मैं tips बता रही हूँ इन tips को फॉलो करनी होगी एंड ये tips को अगर आप फॉलो कर लेते हो तो फिर आपकी बायो बहुत ज़्यादा strong होने वाली है। ओके गाइस, तो वो इंसान डे बाय डे प्रैक्टिस करने लगता है तो ये इम्प्रूवमेंट उसमें कुछ दिन में ही दिखने लगती है। तो जो जब वो स्टार्टिंग में उसने सोचा तो उस टाइप की उसकी बॉडी नहीं बन पाई। जब उसने प्रैक्टिस किया 1 मंथ 2 मंथ के बाद अपने बॉडी को देखता है तो पहले उसकी जैसे बॉडी थी एंड अब उसकी जो बॉडी है तो वो उसमें क्या होगी, इम्प्रूवमेंट आने लगेगी, improve कर जाएगी इसकी बॉडी, है ना। तो वो डे बाय डे प्रैक्टिस करता है, वो मेहनत करता है, हार्ड वर्क करता है, तो जाके उसकी बॉडी उस टाइप की बनती है। तो आपने जिस चीज़ को सोचा, अगर उस चीज़ पर अपने आप को, उस चीज़ को अप्लाई नहीं किया अपने आप पे, तो आपकी फिर वो चीज़ आप, आप improve नहीं कर सकते हो। तो अगर आपने सोचा, तो अगर आप इस चीज़ पर जो मैं बता रही हूँ अगर आप अप्लाई करते हो, कोई भी काम हो, अगर आपने जो भी काम को सोचा, अगर आप उस चीज़ पर मेहनत नहीं करते हो, हार्ड वर्क नहीं करते हो, उस पर टाइम नहीं देते हो, तो फिर वो चीज़ आपको improve नहीं कर, आप improve नहीं कर सकते हो उस चीज़ को। तो आपको क्या करना है, बहुत ज़्यादा आसान है अपने बायो को strong करने के लिए, आपको 2 tips को फॉलो करनी है। एंड ये जो 2 tips है, तो फर्स्ट tips क्या है? फर्स्ट tips ये है कि बायो को strong करने के लिए सबसे पहले बेसिक को strong करना होगा। आपकी बायो की बेसिक strong हो जाएगी तो आपकी जो बायो है वो improve होने लगेगी, है ना। तो आपको करना क्या है, अपने बेसिक को strong करनी होगी। तो फर्स्ट ये है कि आपको अपने बेसिक को strong करनी होगी। मेनली 3 टाइप के स्टूडेंट होते हैं। फर्स्ट वो जिनकी बायो की बेसिक क्या होती है, strong होती है। एंड सेकंड वो जिनकी बेसिक क्या होती है, एवरेज होती है। एंड थर्ड वो जिनकी बेसिक ही क्लियर नहीं होती है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने आप को जज करना है कि आपकी बेसिक किस लेवल पे है, आपकी बेसिक strong है या फिर एवरेज है या फिर आपकी बेसिक क्लियर ही नहीं है। तो सबसे पहले आपको खुद से जज करना होगा और जज करने के लिए आपको करना क्या है मैं ये भी आपको बताती हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल अपने बायो की कोई भी टॉपिक आप देखते हो, पढ़ रहे हो, तो आप किसी भी टॉपिक को पढ़ रहे हो तो आपको क्या करना है, उस टॉपिक में जितने भी वर्ड आ रही है तो उस वर्ड को आपको मार्क करना है। अगर जो भी वर्ड आपको नहीं आती है, उसके बारे में आपको नॉलेज नहीं है, तो उस वर्ड को मार्क करना है। एंड उस वर्ड को मार्क करने के बाद एक बायो की डिक्शनरी आती है। बायो की डिक्शनरी जो है आपको लेनी है, आपको परचेज कर सकते हो, आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो अमेज़ॉन या फिर फ्लिपकार्ट से, या फिर आप किसी मार्केट से भी ऑफलाइन परचेज कर, कर सकते हो। तो आपको उस बायो की डिक्शनरी को हायर करनी है एंड उस बायो की डिक्शनरी से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। एंड उस बायो की डिक्शनरी में क्या होती है, आप किसी भी पब्लिकेशन की ले सकते हो बायो की डिक्शनरी। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो कि किस आ, कौन सी पब्लिकेशन की आपको लेनी चाहिए, है ना। तो आपको क्या करनी है, बायो की डिक्शनरी लेनी है एंड उस बायो की डिक्शनरी में सारी वर्ड होती है, बायो की जितनी भी वर्ड होती है ना बेसिक, वो सारी वर्ड उस बायो के डिक्शनरी में आपको मिल जाएगी। एंड ये जो डिक्शनरी है हिंदी इंग्लिश दोनों में होती है, तो जो भी वर्ड होगी उस उस वर्ड को डीपली एक्सप्लेन किया होगा एंड उसकी इंग्लिश में भी एक्सप्लेन किया होगा एंड हिंदी में भी एक्सप्लेन किया होगा। हाँ, उसके बाद तो आपको क्या करना है, आपने जो भी टॉपिक को पढ़ रहे हो आप, तो उस टॉपिक में जो भी आपको वर्ड में प्रॉब्लम है उस वर्ड को आपको मार्क करना है एंड उस बायो की डिक्शनरी से आपको देखना है एंड उसे नोट करना है कि वो क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है, तो आपको उस चीज़ को देखना है। एंड एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपको किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम है, फॉर एग्जांपल अगर आपको सेल नहीं पता है, टिश्यू नहीं पता है, ये सारी बेसिक Biology होती है, सेल, टिश्यू, ऑर्गन्स या फिर ऑर्गन सिस्टम, या फिर आपको नहीं पता है eukaryotic organism, prokaryotic organism, DNA, RNA, ribosome, mitochondria, तो ये सारी क्या है, बेसिक Biology है। तो ये सारी टॉपिक आपको पता होनी चाहिए। तो इस तरीके से आप अपने आप को जज कर सकते हो कि आपकी Biology किस लेवल पे है, है। तो आपको बस आ, बायो की डिक्शनरी लेनी है एंड उस बायो की डिक्शनरी से इतना ज़्यादा आपको बेनिफिट होने वाला है कि आपको ये बेनिफिट कुछ दिन में ही देखने को मिल जाएगी। अगर आप इस टिप्स को फॉलो करते हो तो आपको ये इम्प्रूवमेंट कुछ ही दिन में दिखने लगेगा। तो आपको बस इस टाइप से आपको वो करना है, आपको क्वेश्चन देखना है एंड प्रैक्टिस करनी है। अगर आप उस डिक्शनरी से आप देख लेते हो फिर आप उसी टॉपिक को क्या करो, किसी अदर बुक से भी आप ढूंढो कि आपको उस बुक में मिल जाए तो, या फिर आप यूट्यूब पे बहुत सारी लेक्चर्स होती हैं, यूट्यूब पे आप देख सकते हो। मेरी भी वीडियो आती है बायो की, आप वहाँ से भी देख सकते हो। तो आपको क्या करनी है, अपने जो भी डाउट है उस डाउट को क्लियर करते जानी है। अगर आप उस टाइम अपने डाउट को क्लियर नहीं करोगे तो फिर बाद में वो डाउट आपकी बढ़ती चली जाएगी। तो आपको अपने डाउट को क्लियर करते जाना है उस डिक्शनरी के थ्रू एंड वीडियो के थ्रू एंड फिगर के थ्रू भी आप क्लियर करने क्लियर कर, क्लियर करने की सोचें, क्योंकि किसी भी चीज़ को अगर आप फिगर से क्लियर करते हैं तो वो चीज़ें आपको अच्छे से और आसानी से याद हो जाती है। जैसे कि आप मूवी देखते हो तो मूवी में क्या होती है, आप फिगर भी देख रहे हो एंड आप ऑडियो भी सुन रहे हो एंड आप वीडियो जो है वो देख रहे हो एंड सुन भी रहे हो एंड आप में आपका जो है उस मूवी में इंटरेस्ट भी है। तो ये तीनों चीज़ है। तो उसी टाइप की आपको पढ़ाई के साथ करनी होगी, अपने बायो के साथ करनी होगी, आपको इंटरेस्ट लाना होगा एंड सेकेंड ये कि आपको क्या करना होगा, देख के भी याद करना होगा, फिगर के थ्रू आपको पढ़ना है एंड आपको सुनते हुए भी पढ़ना है। ओके, आपको वीडियो से भी पढ़ना होगा। ओके गाइस, तो और सेकंड टिप्स ये है, सेकंड टिप्स ये है कि आपको क्या करना है, आप जो भी बायो पढ़ते हो, जो जिस भी टॉपिक को आपने दिन भर में पढ़ा उसको आपको साथ ही साथ नोट करते जाना है, उसकी शॉर्ट नोट्स बनानी है, अपने वर्ड में बनानी होगी आपको शॉर्ट नोट्स। एंड अपने वर्ड में आप शॉर्ट नोट्स बनाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। एग्ज़ाम के पहले आप रिवीजन भी कर सकते हैं एंड आप उसे डे बाय डे प्रैक्टिस भी कर सकते हो, है ना। तो आपको क्या करना है, जब आप दिन भर आप जब पढ़ लेते हो अपने बायो को, जो भी आपकी सब्जेक्ट है या फिर आप किसी भी सब्जेक्ट पे ये टॉप ये जो पॉइंट है इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आपने दिन भर में जितना भी पढ़ा उसकी आपने शॉर्ट नोट्स बनाई एंड आपको क्या करना है, उस टॉपिक को रात में रिवाइज़ करनी होगी। अगर आप उस टॉपिक को रात में रिवाइज़ कर लेते हो तो फिर आपको दोबारा से क्या होती है, वो चीज़ें फिर आपके माइंड में रिकॉल हो जाती है एंड वो आपको लॉन्ग टाइम तक याद रहती है। तो आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। तो इन टू टिप्स को आप फॉलो करके अपने बायो को इतना ज़्यादा improve कर लोगे एंड इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लोगे गाइस कि आपको विश्वास ही नहीं होगा। तो आप इन टू टिप्स को ज़रूर फॉलो करो एंड ये टू टिप्स को सबसे पहले तो आप बायो की डिक्शनरी ले लो। आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं।
एंड अपने आप को आप, आप सच में चाहते हो कि अपने बायो को strong करना, तो आपको जो भी डाउट है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड जिस भी पॉइंट में, जिस भी टॉपिक में आपको डाउट है तो आप कमेंट करके बताएं, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूंगी। तो जो भी डाउट है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको क्या डाउट है। तो आपको सबसे पहले डिक्शनरी लेनी नहीं है एंड इस डिक्शनरी को ज़रूर ले लेना है आपको, क्योंकि इस डिक्शनरी से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन की हुई रहती है, किसी भी टॉपिक को, किसी भी पॉइंट को अच्छे से एक्सप्लेन किया रहता है डिक्शनरी में। ओके गाइस, एंड आपको वीडियो लेक्चर भी देखनी है, वीडियो लेक्चर से आपको जो भी डाउट है वो सारी डाउट क्लियर हो जाएगी एंड आपको इंटरेस्ट भी आएगा, आप सुनोगे भी, आप फिगर के थ्रू भी देखोगे एंड अपने जो भी टॉपिक है उसे आप क्लियर कर सकते हो सही तरीके से। एंड सेकंड ये कि आपको शॉर्ट नोट्स ज़रूर बनानी है। सेकंड शॉर्ट नोट्स बनाओगे तो आपकी क्या होगी, रिवाइज सही तरीके से हो पाएगी। तो I hope guys कि आपको जो ये टिप्स है पसंद आई होगी। तो आप मेरे चैनल को Subscribe करें अगर आप चाहते हो कि इलेवन ट्वेल्थ बीएससी लेवल तक की biology lecture and motivational video, tips trick related video, तो आप मेरे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को क्लिक करें। Thanks for watching and like ज़रूर करें। Okay guys.